भारतीय क्रिकेट इतिहास में एक से बढ़कर एक तेज गेंदबाज आए हैं। भले ही इतिहास ने हमें हमारे स्पिन गेंदबाजी के लिए जाना था, लेकिन पिछले कुछ दशकों में दुनिया ने भारत की तेज गेंदबाजी का लोहा मान लिया है। कपिल देव, जवागल श्रीनाथ, जहीर खान, भुवनेश्वर कुमार, ईशांत शर्मा, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, अर्शदीप सिंह जैसे एक से बढ़कर एक तेज गेंदबाज भारतीय टीम का परचम अब दुनिया में लहरा चुके हैं। आज इन्हें दुनिया जानती है। जब भी भारत के सबसे बड़े तेज गेंदबाजों की बात होगी, उसमें एक नाम ना आए शायद ऐसा नहीं हो सकता, और वो नाम है Mohammed Shami. शमी मैदान पर क्या कर सकते हैं, इसका सबसे बड़ा नमूना हमने वनडे वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में बहुत अच्छे से देखा था। शमी ने विश्व कप में सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए कुल चौबीस विकेट झटके थे। उनके आंकड़े ऐसे थे कि जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज भी उनके आगे फीके लगने लगे थे। लेकिन विश्व कप के बाद शमी चोटिल हो गए और तब से वह रिकवरी में ही लगे हुए हैं। वे पहले इंग्लैंड में अपनी सर्जरी कराने गए, उसके बाद उन्होंने बैसाखी के सहारे से चलना शुरू किया। अब धीरे धीरे शमी ठीक हो रहे हैं। शमी अक्सर सोशल मीडिया पर अपनी फोटो और वीडियो डालते रहते हैं, जिस पर फैंस को भी उनका हाल चाल मिल जाता है। हाल ही में शमी एक दो पॉडकास्ट में भी नजर आए थे, जहां उन्होंने team india से जुड़े कई राज खोले थे। फैंस जल्द से जल्द शमी को एक बार फिर team india की जर्सी में देखना चाहते हैं। हाल ही में माना जा रहा था कि शमी Bangladesh के खिलाफ वापसी करने में सफल होंगे, लेकिन अब मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Bangladesh के खिलाफ भी शमी का खेलना अभी तक पक्का नहीं है। आने वाले समय में भारत को ऑस्ट्रेलिया का दौरा करना है और वहां शमी बहुत कारगर साबित हो सकते हैं। इसके अलावा अगले साल भारत को आई सी सी चैंपियंस ट्रॉफी और संभवतः I C C world test championship final भी खेलना है, जिसमें शमी का खेलना बहुत ज़रूरी माना जा रहा है। ऐसे में बी सी सी आई उनको लेकर किसी भी प्रकार का कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। शमी ने इस महीने की शुरुआत में ईस्ट बंगाल क्लब द्वारा सम्मान समारोह के दौरान भी कहा था कि यह कहना काफ़ी मुश्किल है कि मैं कब वापस आऊँगा। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं, लेकिन इससे पहले कि मैं फिर से भारत की जर्सी पहनूं, उम्मीद है कि आप मुझे बंगाल की जर्सी में देखेंगे। मैं बंगाल के लिए दो तीन मैच खेलने आऊँगा और इसके लिए पूरी तरह से तैयार होकर आऊँगा। Mohammed Shami को लेकर उम्मीद थी कि शायद उनका चयन Duleep Trophy के लिए भी हो, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और चयनकर्ताओं के द्वारा घोषित किए गए नाम में उनका नाम नहीं था। शमी को लेकर माना जा रहा था कि उन्नीस सितंबर से Bangladesh के खिलाफ शुरू होने वाले टेस्ट सीरीज में उनकी वापसी देखने को मिल सकती है। कुछ ऐसा ही मुख्य चयनकर्ता अजीत अगरकर का भी मानना था, जिन्होंने श्रीलंका दौरे के लिए team india के रवाना होने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि उन्नीस सितंबर को पहला टेस्ट है और हमेशा यही लक्ष्य था। मुझे नहीं पता कि यह रिकवरी के लिए उनकी टाइमलाइन है या फिर नहीं। एन सी ए में लोगों से इसके बारे में पूछना होगा। अब देखना होगा कि शमी आखिर वापसी कब कर पाते हैं। अब आप हमें बताइए कि Bangladesh के खिलाफ आपके फर्स्ट चॉइस तेज गेंदबाज कौन कौन होंगे। इसी तरह की क्रिकेट से रिलेटेड खबरों को देखने के लिए देखते रहिए Cricket Kesari और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल जरूर बजाएं।